हेलो दोस्तों मैं हो अमितौ फोन रखने वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों आज बहुत ही एक फण लिटिल टेस्ट हम लोग करने वाले हैं मैं जनरली मानता हूं कि भई बेंचमार्क स्कोर्स इतने ज्यादा इंपॉर्ण नहीं होते हैं रियल लाइफ में लेकिन जब भी कोई नया स्मार्टफोन लाँच होता है ब्रैंड अपने फोन के बेंचमार्क स्कोर्स को दिखाना नहीं भूलते हैं उनको लगता है कि भाई उनके फोन का बेंचमार्क किसी और फोन से सबसे ज्यादा है या बेटर है तो यहां पर मेरे सामने है चार अलग- 865 प्लस चिपसेट और उसके बाद है OnePlus का 8T स्मार्टफोन जिसके अंदर आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 865 और यहां पर हम लोग करते हैं सेम आप सेम टाइम पर और देखते हैं कि भाई कौन से फोन के इंदर सबसे ज्यादा स्कोर्स हमें मिल जाते हैं दोस्तों वीडियो को शुरू करें से पहले बता दो कि अगर आपको वीडियो पसंद आते है वीडियो को लाइक कर दीजिए नहीं आता है डिसलाइक करके आपका जो भी फीडबैक है नीचे शेयर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटे चार्ट वीडियो बेंचमार्क टेस्ट और दोस्तों रिजल्ट्स आपके सामने है वन प्लेस एटी के अंदर है स्कोर 5,87,000 आरोजी फोन 3 में थोड़ा उसे ज्यादा स्कोर है जो है 6,13,000 और मी 11 के अंदर आपको स्कोर मिलता है 6,73,000 जो सबसे ज्यादा है इन चारो फोन में से और आइफोन 12 मिलीजियो मिजे ए 11 स्कोर रहेगा वहां पर स्कोर निगल का है 5,88,000 अब मैंने रन किया है गीक बेंच जो एक एडिशनल टेस्ट करेगा मल्टिपल लेवल्स में और यहां पर हमें बता चलेगा कि भाई सिंगल स्कोर और मल्टी स्कोर में क्या डिफरेंट स्कोर हमें देखने मिलते हैं तो य यहां पर सबसे कम स्कोर जो सर्प्राइजिंग बात है वो मिले हैं मी 11 स्मार्टफोन को सिंगल कोर में 755 उसके बाद है यहां पर वन प्लेस 80 विदे स्कोर अफ 894 आरोजी फोन 3 विदे स्कोर अफ 990 और फाइनली यह चोटा सा आइफोन 12 मिनी स्कोर लेके आता है 1575 सेम वे मल्टिकॉर की रिजल सामने है इस वास जाएज देखने के लिए कितने बेंचमार्क स्कोर क्लेम करती है इन रियलिटी जब फोन हमारे हाथ में हाते हैं किस तरद प्लेट मिलते हैं और बस वही था इस वीडियो का प्लीट मोटिव आप अगली वीडियो में थेंक्यू एंड गुडबाई